anchor rubika liyaquat पिछले काफी वक्त से लाइमलाइट में बनी हुई हैं। दरअसल पिछले लंबे वक्त से एबीपी के साथ जुड़ी रूबिका ने चैनल को अलविदा कह दिया है। खबर है कि वो 1 जुलाई से भारत 24 में बतौर वाइस प्रेसिडेंट ज्वाइन करने वाली हैं। इन सब के बीच rubika liyaquat RSS मुख्यालय पहुंची, जहां से उनका एक वीडियो सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रहा है। दरअसल एक तरफ जहां रूबिका को काफी प्यार मिलता है, उन्हें काफी पसंद किया जाता है, तो वहीं दूसरी तरफ उनको ट्रोल करने वालों की भी कमी नहीं है। रूबिका के हर पोस्ट पर, टीवी पर उनकी हर डिबेट को लेकर तरह-तरह की बातें की जाती हैं। उन्हें निष्पक्ष पत्रकार बनने की सलाह दी जाती है। ऐसे ही लोगों को अब rubika liyaquat ने तगड़ा जवाब दिया। रूबिका ने साफ कहा कि जिन्हें लगता है कि मैं कुछ मुद्दों पर निष्पक्ष नहीं होती हूँ तो ठीक है, ऐसा ही सही। बात देश की आएगी, वतन का जिक्र होगा तो मैं निष्पक्ष नहीं हूँ। किसी छोटी बच्ची के साथ कुछ गलत होगा और उसमें आप कहेंगे कि निष्पक्ष रहो तो कैसे रहा जाएगा? आपको किसी का तो पक्ष लेना होगा। अगर फिर भी लोगों को लगता है कि मैं निष्पक्ष नहीं हूं तो मुझे मंजूर है। जरा सुनिए गुस्साई रूबिका ने RSS के मंच से क्या कुछ कहा।
बहुत लोग मेरी बातों से इत्तेफाक नहीं रखेंगे, लेकिन मुझे ये कहना आप लोगों के सामने ज़रूरी है। जब देश की बात आएगी, वतन की बात आएगी, तो इसमें अनबायस्ड कोई कैसे हो सकता है? एक आतंकवादी दनादन गोलियां चला रहा है, आप निष्पक्ष हो जाएंगे? एक 8 साल की बच्ची के साथ बलात्कार हो रहा है, आप निष्पक्ष हो जाएंगे? आपको पक्ष तो लेना होगा ना। या आप जो कहते हैं कि इन मसलों पर निष्पक्षता चाहिए, इन मसलों पर निष्पक्षता कैसे हो सकती है? जब वतन की, जब, जब धरा की, जब लोकतंत्र की, जब हिंदुस्तान की, जब भारत की बात आती है तो इसमें निष्पक्षता कैसे हो सकती है? कोई माई का लाल मुझे बता दे कि नहीं, निष्पक्षता के नाम पर वो हिंदुस्तान को एक तरफ कर देगा और वो दूसरी तरफ खड़ा हो जाएगा। तो ऐसे में अगर कोई कह दे कि आप निष्पक्ष नहीं हैं तो मुझे कबूल है। अगर हिंदुस्तान के साथ खड़े रहना, उसके मूल्यों के साथ खड़े रहना, उसके लोकतंत्र के साथ खड़े रहना निष्पक्षता नहीं है तो मुझे कबूल है। और उन तमाम पत्रकार बंधुओं से ये बात मैं बहुत साफ तौर पर कह देना चाहती हूं कि जिस दिन आप बेझिझक, बगैर किसी डर के, बेखौफ होकर अपनी बात रखने लगेंगे, तो फिर आपको तालियों की दरकार नहीं रहेंगी, फिर मुंह से, मुख से दुआएं ही निकलेंगी, आशीर्वाद ही निकलेगा। और फिर आपको ये नहीं सोचना पड़ेगा कि मैं जाऊंगा तो चार लोग मेरे लिए तालियां बजाएंगे कि नहीं बजाएंगे। उन तालियों की दरकार मत रखिए, बाहर से लोग क्या कहते हैं वो मत सोचिए, ये सोचिए कि इस वक्त इस ज़मीन को किस चीज़ की ज़रूरत है। इस ज़मीन को निडरता की ज़रूरत है, इंट्रोस्पेक्शन इंस्पेक्शन की ज़रूरत है, आत्मचिंतन की और मंथन की ज़रूरत है। और फिर मैं कह रही हूँ, कोई विचारधारा हो ना, किसी को चांद पसंद है कोई ना, किसी को सूरज पसंद है कोई ना, पर है तो धरा ही के ना, है तो धरती ही के। और जब तक वो धरती में सम्मिलित है, वो चांद हो कि सूरज हो, वो हमारे हैं और हम उनके साथ खड़े हैं। अपनी बात को मैं यहीं विराम देती हूं, लेकिन इस उम्मीद के साथ कि मेरे जैसी उन तमाम आवाज़ों को आपका आशीर्वाद हमेशा मिलता रहेगा। और जब तक आपका आशीर्वाद रहेगा, जब तक हिंदुस्तान की जनता की आंखों में जो ऐसी चमक मैं देख पा रही हूं, चमक रहेगी, हिंदुस्तान को विश्व गुरु बनने से फिर कोई। तो प्रभु फिर मुस्कुराए, उनकी अपनी लीला। उन्होंने कहा कि इस मनुष्य को मैं छोड़ दूंगा, तुम बस ये मेरा जो इम्तिहान है उसे पास कर लो। तो नारद जी ने बोला, ऐसा कौन सा इम्तिहान है कि मैं पास ना कर पाऊं? प्रभु आप कहिए करना क्या है। तो प्रभु ने देव ऋषि को कटोरा दिया बड़ा सा, और उसे एकदम एज तक दूध में भर दिया। और प्रभु ने कहा कि अब इसे तुम तीनों लोकों में लेकर घूमो, पर ध्यान रहे एक बूंद दूध की नीचे ना गिरने पाए। तो देव ऋषि ने कहा कि अरे ये क्या बड़ी बात हो गई, ये तो मैं चुटकियों में कर दूंगा। तो उन्होंने कहा फिर मिलते हैं। और नारद मुनि जी कटोरा थामे, दूध से भरा लबालब, तीनों लोकों का भ्रमण करके आ गए। प्रभु के सामने पहुंचे, प्रभु मुस्कुराए, कहा लौट आए? तो नारद जी ने तानी हुई भुओं के साथ कहा प्रभु लौट आया, एक भी बूंद ना गिरी। तो उन्होंने कहा ना, एक भी बूंद किसी लोक में ना गिरी। कहा ये तो बहुत ही गजब हो गया, इस बीच तुम मेरा नाम लेना कैसे भूल गए? तो उन्होंने माथा पकड़ा, उन्होंने कहा, प्रभु ये तो बड़ी गलती हो गई, मैं सोच रहा था कि दूध ना गिरने पाए, मेरा तो सारा ध्यान दूध के कटोरे पर था, नारायण तो मुख से निकला नहीं। तो प्रभु फिर मुस्कुराए और प्रभु ने कहा, इसीलिए मुझे मनुष्य पसंद है, वो जिंदगी की हर तकलीफ से जूझता रहता है, वो हर मुश्किल से हर रोज गुजरता है, उसकी जिंदगी के कटोरे में परेशानियों का दूध लबालब है, लेकिन फिर भी वो मेरा नाम लेना नहीं भूलता है। तो देव ऋषि भी मुस्कुराए, हाथ जोड़े और कहा, प्रभु की लीला अपरंपार है, नारायण नारायण, और मनुष्य भी कमाल है। तो आज जब मैं दिल्ली से यहाँ का सफर कर रही थी तो एक बार फिर से देव ऋषि नारद मुनि मेरी आंखों के सामने थे, मेरा बचपन मेरे सामने था, और वो बुजुर्ग हिंदी की टीचर जो इसी अंदाज में कहानी कह रही थी, और मुझे लगता है इससे बेहतर कह रही थी वो, और मैं टकटकी लगाए उन्हें सुन रही थी और ये जानने की कोशिश कर रही थी कि कौन बेहतर होगा, मनुष्य के देव ऋषि नारद मुनि। लेकिन प्रभु की लीला, अब इसे आप कट्टू जोड़ दीजिए पत्रकारिता में। हाँ, हमें करप्शन उजागर करना है, देश की नीतियों पर, तमाम तरीके की राजनीति पर, हर तरीके की कवरेज करनी है। क्राइम भी हो रहा है, महिलाओं के उत्थान की बात करनी है, साम-, समाज के कल्याण की बात करनी है, तो ये कटोरे में दूध है। लेकिन क्या इस बीच मैं इस धरा के कल्याण को भूल जाऊंगी?